हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक नया यहाँ पे तरीका है उसके बारे में डिस्कस करूँगा, जो कि दोस्तों malaria के अगेंस्ट में यूज़ किया जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ बात करी जा रही है artificial light के बारे में। इससे हम लोग यहाँ पे आप कह सकते हैं जो malaria है इससे लड़ सकते हैं। आज की वीडियो में मैं इस पूरे टॉपिक के बारे में डिस्कस करूँगा कि आखिर ये क्या है, किस तरह की बातें हैं जो कि हमें पता लगती हैं। तो चलिए अब इस डिस्कस करते हैं इस टॉपिक के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं कि इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है और काफ़ी सारे टॉपर्स हैं जो कि Unacademy से हमें देखने को मिले हैं। साथ ही दोस्तों आप लोगों के लिए Unacademy ने अनाउंस करा है मेंस का मेंटरशिप प्रोग्राम, इसका बेनिफिट भी आप लोग ले सकते हैं। और दोस्तों 20% प्राइस जो है वो बढ़ जाएंगे 8 जून से, उससे पहले जाके कोर्स परचेज़ कीजिए। STUDY IAS code use करके आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा। यहाँ पे आपको CSE assure मिलेगा अगर आप लोग 2 साल या फिर उससे ज़्यादा का कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तब। और दोस्तों 8 जून 15 जून से नए बच्चे स्टार्ट हैं 2023 वाले बच्चों के लिए, वो जाके एनरोल कर सकते हैं। डाउट सॉल्विंग सेशन है आप लोगों के लिए और 0% की ईएमआई भी अवेलेबल है आप सभी के लिए। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे Recently एक स्टडी आई है जो कि यहाँ डेमोन्स्ट्रेट करती है artificial light को, जिसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं, आप कह सकते हैं malaria के अगेंस्ट में। अगर malaria है तो उसके विरोध में हम लोग यहाँ पे इस artificial light को यूज़ कर सकते हैं। इसकी एक स्टडी सामने आई है। देखिए जो लाइट है दोस्तों काफ़ी कह सकते हैं क्रूशियल रोल दिखाती है अगर बायोलॉजिकल क्लॉक्स के बारे में डिस्कस करें तब, जैसे कि जो टाइमिंग होगी ब्रीडिंग अमंग birds, जो लायन का हंटिंग का टाइम है वो, स्लीप पैटर्न जो है ह्यूमंस का, इन सभी पे लाइट का बहुत असर पड़ता है। जो टाइमिंग है डे की मतलब और नाइट वाली, किस तरीके से हमारी जो अर्थ का रोटेशन है, ये हमारा जो लाइफ है प्लेनेट की, ये कैसे इवॉल्व हुई है, ये इन्हीं सब के बेसिस पे हुई है। ये दिन और रात की जो साइकिल है इनके बेसिस पे ही हमें ये चीज़ें देखने को मिली हैं। मेलाटोनिन जो हार्मोन है दोस्तों, जो कि एक जीन है जो रिस्पॉन्सिबल रहता है रेगुलेट करने के लिए हमारे स्लीप अवेक साइकिल को। और आप कह सकते हैं ये दोस्तों प्लांट में और एनिमल्स दोनों में ही पाया गया है। काफ़ी रैपिड चेंज आया है दोस्तों नेचुरल स्लीप साइकिल के अंदर, जो कि ऑब्जर्व करा गया है और जिसको यहाँ बताया गया क्योंकि जो यूज़ है artificial light का ये इंक्रीज हो गया है, इसकी वजह से जो स्लीप साइकिल है इस पर भी असर पड़ा है। करंटली दोस्तों 80% आप कह सकते हैं वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है वो अंडर आर्टिफिशियली लिट स्काइज के अंदर रहती है। मतलब कि जो घर की आप लोग कह सकते हैं ना कि घर में हम लोग लाइट जला के रखते हैं अपनी, वो सब आर्टिफिशियली तो होती हैं। रात में अंधेरा हो गया उसके बाद हमने जो लाइट जला रखी है वो सब आर्टिफिशियल होती हैं। तो ये बताया जाता है कि 80% जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है वो इन्हीं में जी रही है। ये भी एक काफ़ी बड़ी बात है।
अब देखिए इंपैक्ट क्या होता है malaria पे। जो artificial Light है दोस्तों वो अल्टर करती है मॉस्किटो के बायोलॉजी को। malaria ट्रांसमिटिंग मॉस्किटो जो होता है स्पीसीज जिसका नाम है एनोफिलिस, वो फीड होता है दोस्तों नाइट में। अभी artificial Light के बाद जो मॉस्किटोज हैं ये ट्रिक्ड हो जाते हैं और वो बिहेव करने लगते हैं कि जैसा दिन का समय हो रहा है। और जो शॉर्ट पल्स होती है light emitting diode LED light की, वो कॉमनली डिले कर देती है onset of biting by hours in the mosquito Anopheles के अंदर। और इससे दोस्तों जो उसका बाइटिंग रेट्स है या फिर आप कह सकते हैं जो malaria का ट्रांसफर है ये भी रिड्यूस हो रहा है। अगर चैलेंजेस के बारे में बात करते हैं तो फर्स्ट चैलेंज ये है दोस्तों कि अभी ये चीज़ अनक्लियर है कि आखिर किस तरीके से जो artificial Light है ये यहाँ पे लेस करती है जो रिस्क है malaria इन्फेक्शन का वो। दूसरी बात दोस्तों, डेमोन्स्ट्रेशन जो हुआ है जिससे ये पता लगाया गया इफेक्ट जो पड़ता है artificial Light का, वो कंट्रोल लेबोरेटरी सेटिंग के अंदर था। ये पहली बात होगी। दूसरी बात ये दोस्तों ये पता लगती है कि जो रोल आउट हमें देखने को मिले हैं वो इफेक्टिव वेक्टर कंट्रोल स्ट्रेटजी पे हैं, और ये भी शायद हो सकता है कि एक और वजह हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ बताऊँ मैं, एलईडी लाइट जो होती है इसका एक नेगेटिव इंपैक्ट रहता है ह्यूमन की हेल्थ पे, और इससे जो आप कह सकते हैं हमारी स्लीप साइकिल है इस पर भी काफ़ी असर पड़ता है। अब आगे क्या है, रिसर्च तो आ गई, लेकिन आगे की बात करें तो जो इंपैक्ट पड़ा है artificial Light की वजह से, वहाँ पे आपको बता दूं फुल्ली अंडरस्टूड रहेगा कि किस तरीके से जो इंप्लीमेंटेशन स्ट्रेटेजी है इसे यूज़ किया जा रहा है। जो ग्रोइंग बॉडी ऑफ वर्क है दोस्तों वो भी हमें देखने को मिले हैं, और इस तरीके इस तरीके से जो डब्ल्यू एच ओ है इसकी अटेंशन भी यहाँ हमें देखने को ज़्यादा मिलती है। और भी यहाँ पे काफ़ी सारे रिलेवेंट बॉडीज़ हैं जो कि आप कह सकते हैं रिसर्च करते हैं मेडिकल हेल्थ सेक्टर के अंदर, तो वो भी अब यहाँ पे इस नज़रिए से या फिर आप कह सकते हैं अब इस सेक्टर पर भी अपना थोड़ा सा ध्यान जो है वो लेके आएंगे ही आएंगे। ये बात है जो कि हमें पता लगती है इस पूरे टॉपिक से। ओके दोस्तों, अगर मैं आपके साथ यहाँ पे बात करता हूँ malaria के बारे में तो कुछ बातें हैं जो कि आप लोग, मैं कहूँगा कि आप लोगों को पता होनी ही चाहिए। ओके, तो पहले मैं ले लेता हूँ आप लोगों के लिए एक अलग पेज जहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बता पाऊँगा। ओके, देखिए दोस्तों, तो सबसे पहली बात ये जानिए कि malaria तो हो गया, जो किससे होता है, मॉस्किटो से होता है। तो ये वाली बात आपको पता लगी, एनोफाइल्स मॉस्किटो होता है उनकी वजह से ही होता है। रात में हो रहा है, इसका मतलब कि जब वो रात में यहाँ पे ब्रीडिंग टाइम होता है उनका, तब वो खाते हैं, और आप लोगों को बेसिकली जो केसेस हैं वो रात वाले टाइम पे ही देखने को मिलते हैं। अभी ये जो है दोस्तों ये कॉज होता है क्योंकि आप कह सकते हैं बाय प्लाज्मोडियम या पैरासाइट की वजह से। तो ये वाला वर्ड आप लोग याद रखिएगा, प्लाज्मोडीमिया पैरासाइट। ओके, अभी आप लोग को एक बात और बता दूं मैं कि जो ये पैरासाइट होता है इसके बारे में, या फिर आपको बताता हूं मैं malaria के बारे में, कि जितनी भी यहाँ पे आप कह सकते हैं अलग-अलग स्पीसीज हैं प्लाज्मोडियम की, इसकी वजह से हमें यहाँ पे अलग-अलग जो सीवियरिटी है, मतलब कि एक तरीके से आप मान सकते हैं कि जो उनका लेवल है, आप कह सकते हैं इनकी स्पीसीज का, तो जो सबसे ऊपर वाले लेवल पर रहेंगे मॉस्किटो उनसे ज़्यादा खतरा है malaria का, या फिर आप कह सकते हैं उनसे पक्का malaria होना ही होना है। जो नीचे वाले हो गए उनसे थोड़ा कम है खतरा। इस तरीके से इनकी खुद की स्पीसीज में, प्लाज्मोडीमिया की खुद की स्पीसीज में ही भी हमें जो आप कह सकते हैं खतरा होता है वो देखने को मिलता है।
अगर दोस्तों हम लोग कुछ सिम्टम्स के बारे में मानते हैं कि ये आखिर सिम्टम क्या है, तो जैसे कि आपको ठंड पड़ जाना, फीवर वगैरह, बुखार हो गया, स्वेटिंग हो रही है। और आपको एक और बताता हूँ मैं कि ये जो है जैसे ही जब वो बाइट कर लेगा उसके कुछ हफ्तों बाद आपको ये चीज़ें पता भी लगती हैं, ऐसा भी देखा गया है। तो ये सारी बातें जो कि आपको बेसिकली पता होनी चाहिए थी malaria के बारे में। आई होप कि आपको जो चीज़ें हैं वो अब सही से समझ में आई होंगी, लेकिन अगर कोई डाउट अब भी आपका है तो वो आप मुझसे जरूर पूछिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.